अब आप Supreme Court में ऑनलाइन PIL या जनहित याचिका दायर कर सकते हैं, इसका प्रावधान कर दिया गया है। आइए समझते हैं कि जनहित याचिका क्या होती है, किस तरह से ये बनाई जानी चाहिए और किस तरह से ये दायर की जा सकती है ऑनलाइन। सबसे पहले ये देखते हैं कि PIL का प्रावधान Supreme Court में Article 32 या जो हमारे संविधान का अनुच्छेद 32 है उसमें दिया गया है। आप जो पांच वर्णित उसमें जो पांच तरह के रिट डाली गई है उनमें से कोई एक रिट आप डाल सकते हैं PIL के रूप में। PIL एक रिट के रूप में होती है Supreme Court के सामने। और आपको सबसे पहले ये देखना होगा कि किस कानून का उल्लंघन हो रहा है या क्या अधिकार है या पीड़ित व्यक्ति का क्या अधिकार है। PIL जैसा कि हम जानते हैं, PIL एक पिटीशन होती है जो आप सरकार के किसी कानून के खिलाफ, किसी समाज में जो कोई गलत इन्फोर्समेंट ऑफ लॉ हो रहा है या कोई पीड़ित हो रहा है उसके खिलाफ आप PIL डाल सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि जो आदमी पीड़ित है वही कोर्ट के सामने आए। ये पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन है, कोई भी दूसरा आदमी, तीसरा आदमी इससे संबंधित बता सकता है कि वो आदमी पीड़ित हो रहा है और वो सक्षम नहीं है कोर्ट के सामने आने को, अतः मैं PIL लगा रहा हूँ। लेकिन ये इतना सीधा भी नहीं है जितना सुनने, समझने और बता बताने में बताया जाता है। सबसे गंभीर बात यह है कि आप जो लीगल प्रोविज़न है उसको समझेंगे कि क्या वायलेशन हो रहा है, किस कानून का वायलेशन हो रहा है, क्या स्टैट्यूटरी वायलेशन हो रहा है, क्या उसके fundamental राइट्स हैं, legal राइट्स हैं, वो कैसे वायलेट हो रहे हैं, और अगर नहीं हो रहे तो PIL आपकी मेंटेनेबल नहीं है। फिर दूसरा ये कि आप उसमें कैसे कंसर्न्ड हैं, आपको समाज पे उसका क्या इम्पैक्ट हो रहा है, बहुत सारी बातें कानूनी रूप से उसको देखना पड़ता है। आप फैक्ट्स बना के लाते हैं, फैक्ट्स पर कोर्ट नहीं चलती है, सबसे पहले उसको कानूनी रूप से देखती है, जो कि एक अधिवक्ता, एक जज ही समझ पाते हैं। इसलिए लोगों को कई बार शिकायत होती है कि मैं मेरी PIL बहुत महत्वपूर्ण थी लेकिन सुनी नहीं गई, और बहुत सारे आप आक्षेप लगाते हैं लोगों पर। पर ऐसी बात नहीं है, PIL बहुत ट्रांसपेरेंट प्रोसेस से फाइल होती है और आप फाइल कोई भी कर सकता है। और आपने सुना होगा कि बहुत सारे लोगों की PIL फाइल हुई है और उस पर कोर्ट ने संज्ञान लेते हुए बहुत सख्त से सख्त कार्रवाई भी की है। तो आप जब तक ये नहीं जानते कि ये क्या उल्लंघन हो रहा है तब तक आपकी PIL बनेगी नहीं। अब PIL को लेके बहुत पहले अधिसूचना जारी कर दी गई थी Supreme Court द्वारा कि ये ये विषय PIL में आएंगे और ये ये विषय PIL में नहीं आएंगे। तो हम सबसे पहले देखते हैं कौन-कौन से विषय मोटा-मोटी तौर पर आप Supreme Court की वेबसाइट पर जाकर वो अधिसूचना ढूंढकर पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। उसमें जो PIL जिन जिन विषयों पे फाइल हो सकता है वो सबसे इम्पॉर्टेंट जो उन्होंने अधिसूचना में लिखा है वो बॉन्डेड लेबर पर हो सकता है और ऑर्फन चिल्ड्रन पे, नेग्लेक्टेड चिल्ड्रन पे, ऐसे बच्चे जिनका कोई ख्याल नहीं रख रहा है समाज में, किसी कानून के अंतर्गत उनको कोई प्रोटेक्शन नहीं मिल रहा, तो उन पे PIL आपकी बनती है। मिनिमम वेजेज अगर मज़दूरों को नहीं मिल रहा और जेल से कोई पीड़ित आदमी है कि मैं जेल में हूँ और मेरे साथ ऐसे ऐसे प्रताड़ना की जा रही है, उसका बेल का विषय अलग रहेगा, लेकिन ध्यान कर लीजिएगा। और वो PIL वो फाइल कर सकता है, या कोई बाहर का आदमी भी जेल से संबंधित ऐसा कि उसको प्रताड़ित किया जा रहा है, वो PIL वो फाइल कर सकता है। कोई और आदमी भी, थर्ड आदमी, कोई भी आदमी फाइल कर सकता है किसी के बारे में। इसके साथ साथ पुलिस के खिलाफ आप PIL file कर सकते हैं कि पुलिस ऐसी कार्रवाई नहीं कर रही या ये एफआईआर रजिस्टर नहीं कर रही है, ये का, कार्रवाई गलत है। लेकिन ध्यान रहे कि आप एक मैंडमस या डायरेक्शन मांगेंगे जो कि उसके लिए PIL नहीं बनेगी और Supreme Court आपको कहेगी कि आप अपने हाई कोर्ट जाइए, जहां कंसर्न स्टेट है वहां पर जाकर हाई कोर्ट में पिटीशन लगाइए। और पुलिस अगर आपको हरास कर रही है, इससे संबंधित चीज़ें हैं। उसके बाद है कि महिलाओं पे जो अत्याचार हो रहा है उससे संबंधित PIL होती है, फाइल की जा सकती है, कोई भी थर्ड आदमी कर सकता है। महिला ना भी जाए कोर्ट, जिस पर हो रहा है, जिस सेक्शन पे हो रहा है, जिन ग्रुप ऑफ महिलाओं पे हो रहा है, उनको कोर्ट आने की जरूरत नहीं। कोई और आदमी भी कह सकता है कि ये सक्षम नहीं है, नहीं आ पा रही है, इसलिए PIL मेंटेनेबल है। उसके अलावा आप देखते हैं तो गांव में जो एक सेक्शन ग्रुप, एक ग्रुप दूसरे ग्रुप को प्रताड़ित कर रहा है, तंग कर रहा है, किसी तरह का विवाद करके उनको परेशान कर रहा है, उनको ठीक से जीने नहीं दे रहा है, तो इससे संबंधित PIL बनती है। इन्वायरमेंट से संबंधित PIL बनती है, दंगों से संबंधित विषय पे PIL बनती है, फैमिली पेंशन से संबंधित PIL बनती है। इसलिए इन विषयों को समझना होगा। लेकिन यहाँ एक बहुत गहरे से आप सोच लीजिएगा कि इस PIL की आड़ में आप किसी व्यक्ति विशेष का स्वार्थ सिद्धि नहीं कर सकते। PIL एक पब्लिक एट लार्ज के लिए होती है, जिसमें किसी एक पर्टिकुलर आदमी का कोई बेनिफिट नहीं हो, होना चाहिए। और आप कितना भी उन चीज़ों को ढक के रखें, कोर्ट में जब वो चीज़ें सामने आती हैं तो पकड़ ली जाती हैं और वो आपकी PIL पे कॉस्ट लगती है। आपने अक्सर मीडिया में देखा होगा, अखबार में पढ़ा होगा कि PIL पे बहुत हैवी कॉस्ट लगाएगी। वो वैसी ही PIL होती है जो टेंटेड होती है, किसी और के बिहाफ पे प्रॉक्सी लिटिगेशन करने की कोशिश की गई है। कोई एक्विजिशन है, कोई एडमिशन का मैटर है, कोई रिजल्ट का मैटर है, कोई रिक्रूटमेंट का मैटर है। इसमें बहुत सारे PIL लोग बनाते हैं और हमारे पास बहुत ऐसी क्वेरीज आती है कि ये PIL होनी चाहिए, लगाना चाहते हैं, हम लगाएंगे, लेकिन वो PIL का विषय नहीं होता। तो हम उनको एडवाइस करते हैं कि इसमें आप अपनी पिटीशन लगाइए, PIL का ये विषय नहीं है। PIL एक बहुत लिमिटेड पर्पज़ के लिए लगती है और सब लोग उस पर कंफ्यूज करके हर कोई PIL के लिए ना दौड़े। दूसरी बात है कि अब Supreme Court ने अधिसूचना में ये भी कहा कि किन किन विषयों पे PIL नहीं लग सकता। वो विषय ज़्यादातर ऐसे हैं कि लैंडलॉर्ड टेनेंट का डिस्प्यूट है, टेनेंसी का डिस्प्यूट है, सर्विस मैटर है और स्टेट गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट के खिलाफ कोई शिकायत है, कंप्लेंट है, एडमिशन का विषय है और केस में डिले हो रहा है। ऐसे बहुत सारे विषय हैं कानून से संबंधित जिस पे PIL नहीं लगती क्योंकि उसकी रेमेडी वहाँ है। आप स्वतः कोई भी आदमी जो पीड़ित आदमी है उस वो उसमें पार्टी बन के अपनी पिटीशन वहाँ लगा सकता है। अतः PIL इसमें मेंटेनेबल नहीं होती और PIL की ऐसी कोई पिटीशन आप डालेंगे भी तो वो मेंटेन नहीं होती है। अब समझते हैं कि PIL की प्रक्रिया क्या है, प्रोसेस क्या है PIL को फाइल करने की Supreme Court में। Supreme Court की वेबसाइट पे आप जाएंगे तो रजिस्ट्रार के यहाँ आप ईमेल द्वारा अपनी PIL भेज सकते हैं। उस वक़्त आप उसको जब आप भेज रहे हैं तो उस वक़्त ज़रूरी नहीं है कि वो एक PIL के फॉर्मेट में हो। आप अपना विषय, अपना जो सब्जेक्ट है, जो भी कानूनी उल्लंघन हो रहा है, जो विषय है वो आप मेल पर भेजेंगे। उसके बाद रजिस्ट्रार साहब को अधिकार दिया गया है कि उसको पढ़ें और देखें और समझें और अगर ज़रूरत हो तो जज साहब के सामने वो पेश करें। उसके पहले वो आपको कहेंगे कि आप इससे संबंधित पिटीशन बना के दीजिए और इससे संबंधित सारा डॉक्यूमेंट, सारी चीज़ें आपसे वो मांग सकते हैं, पूछ सकते हैं और तभी वो कोर्ट के सामने रखी जाएगी। कोर्ट में जज साहब के सामने जब वो जाती है तो जज साहब उसको देखते हैं, समझते हैं और फिर अगर ज़रूरत होती है तो उस PIL को लिस्ट करने का ऑर्डर करते हैं। ये तो प्रक्रिया हो गई PIL की, जो कि आंतरिक प्रक्रिया है और लोगों को इस पे पता नहीं चल पाता, लेकिन उनके पास मेल आता है। अब देखते हैं कि आपको परमिशन दे दी गई है कि PIL आप फाइल कीजिए। कोर्ट ने बोल दिया कि हाँ, इस पे जो आपने कंप्लेंट दी थी वो PIL का विषय है और आप इस पे PIL file कीजिए। तो आप PIL kaise file करेंगे? अब फाइलिंग का प्रोसेस आ जाता है। PIL file करने का वही प्रोसेस है जो कोई भी कोर्ट की पिटीशन Supreme Court में फाइल होती है। Supreme Court में अपील फाइल होती है, रिट फाइल होती है, ट्रांसफ़र पिटीशन फाइल होती है, सबका फॉर्मेट फिक्स है। Supreme Court की वेबसाइट से आप ये फॉर्मेट ले सकते हैं। उसका एक फॉर्मेट हम लिंक में भी यहाँ दे देंगे, आप वहाँ से भी डाउनलोड करके ले सकते हैं और Supreme Court की वेबसाइट का भी हम लिंक आपको दे देंगे जहाँ से आप डाउनलोड करके ये प्रक्रिया अपना सकते हैं। उस फॉर्मेट को अपनाते हुए आपको लीगल ग्राउंड्स लिखना होगा, फैक्ट्स लिखना होगा, क्वेश्चन ऑफ लॉ लिखना होगा। सारी चीज़ों को लिखने के बाद उसका एक फॉर्मेट है, डबल स्पेस में वो टाइप होगा, दोनों साइड से दो इंच का मार्जिन होगा, पेपर ए फोर यूज़ होगा, सफ़ेद रंग का पेपर होगा, ब्लैक प्रिंटिंग होगी। वो सारा आप वहाँ से पढ़ लेंगे और किसी भी lawyer से पूछेंगे तो lawyer आपको गाइड कर देगा इसमें। अगर आप स्वतः बनाना चाहते हैं तो आप बना सकते हैं।
और उसके बाद आप उसको स्कैन करेंगे ऑनलाइन फाइल करने के लिए। वो पूरी पिटीशन पेज नंबरिंग होगी, इंडेक्स बनेगा, इंडेक्स बनने के बाद उस पर एफिडेविट लगेंगे। और आप इन पर्सन किसी अधिवक्ता के थ्रू कर रहे हैं तब तो आपका काम आसान है कि एडवोकेट फाइल खुद कर लेंगे, आपको सिर्फ साइन करना है। लेकिन आप खुद करना चाहते हैं तो आपको उसको पेज नंबर करके इंडेक्स कोड के हिसाब से बनाना होगा और तब वो रजिस्ट्री में जाएगा। यहाँ पर ध्यान रहे कि जब तक पिटीशन फॉर्मेट में नहीं होगी, प्रॉपर नहीं होगी, रजिस्ट्री उसको कोर्ट में नहीं भेजेगी। आप चाहे कुछ भी कर लीजिए, रजिस्ट्री का अपना फॉर्मेट है, उसी फॉर्मेट से आपको चलना होगा, तो आपको वो फॉलो करना पड़ेगा। उसके बाद उसमें आप जब स्कैन करेंगे उस पूरी पिटीशन को, इंडेक्स बनाएंगे, पेज नंबरिंग लगेगी, सारे जो उसके साथ डॉक्यूमेंट लगे हैं वो डबल स्पेस में टाइप होंगे, हिंदी में या किसी और भाषा में है तो उसको ट्रांसलेट करके सर्टिफिकेट लगाना पड़ेगा। और तब ये स्कैन होगा पूरा सेट, 100 पेज, 200 पेज, 400 पेज जितने भी बन गए हैं। इसमें मैंडेट ये है कि 20 एमबी से छोटी आपकी फ़ाइल होनी चाहिए। तो आप अगर 20 एमबी से बड़ी फाइल हो गई है तो आप दो टुकड़े कर देंगे, तीन टुकड़े कर देंगे, part one, part two, part three करके आप फाइल करेंगे। आप जब फाइल करेंगे तो वो स्क्रूटनी में जाएगा। स्क्रूटनी के बाद आपको एक वो फाइलिंग नंबर उसी समय मिल जाता है। उसके बाद स्क्रूटनी का रिजल्ट आएगा जिसमें जो कमियां हैं, वो जो भी पूरी बातें उसमें नहीं लिखी गई हैं, या कोई क्लरिकल मिस्टेक है, कोई एनेक्सचर डिम है जो पढ़ा नहीं जा रहा है, कोई टाइपिंग का एरर है, कोई पेज नंबर का एरर है, कोई एनेक्सचर लिखने में एरर है, बहुत सारे क्लरिकल मिस्टेक होते हैं। तो रजिस्ट्री आपको वो बताएगी, मेल पर आपको सूचना आएगी। उसके बाद आप उसको सही करके दोबारा से फाइल कर दें, तब वो क्लियर होके आपको सूचना आ जाएगी कि आपकी PIL क्लियर हो गई है और अब इसमें नंबर लग जाएगा। नंबर लगते ही आपको फिर से सूचना आ जाती है कि इस पर PIL का ये नंबर लग गया है और ये इस डेट को लगने की संभावना है। उसके बाद जब वो लिस्ट हो जाती है तो लिस्ट में आप ढूंढ लें। उसके अलावा भी आपको अगर मेल आपका रजिस्टर्ड है, अगर आपका मोबाइल रजिस्टर्ड है तो उस पर सूचना आ जाती है कि आपकी इस डेट में इस कोर्ट में लग रही है। लेकिन आपको उस वक्त देखते रहना होगा कि लिस्ट में से चेक करके निकालना होता है, फिर आप वो PIL आपकी लिस्टेड मानी गई है। अब आप उस PIL की बहस वीडियो लिंक आपके पास आएगा, उसके थ्रू आप आर्गूमेंट कोर्ट के सामने कर सकते हैं। और कोर्ट अगर सेटिस्फाइड होगी तो उस पर जो ऑर्डर, जो प्रेयर आपने मांगी है वो उसमें दे सकती है। अब देखते हैं कि PIL जो आप बना रहे हैं, जो आप PIL file करना चाह रहे हैं, उसमें क्या-क्या बातें बहुत गौर से करेंगे जिससे कि आपका जो श्रम हो वो बर्बाद ना हो, आपके एफर्ट्स बेकार ना जाएं और आपको बाद में जाकर कोई असफलता न देखनी पड़े या आप कूढ़े कोर्ट पे ले, कोर्ट को लेके कि कोर्ट ने इसको नहीं सुना, ऐसे नहीं सुना। कोर्ट आर्टिकल 32 में बहुत ही छोटा सीमित दायरा है कोर्ट का। आपके fundamental right, किसी और के fundamental right, कोई स्टैट्यूटरी वायलेशन है, कोई लीगल वायलेशन है, उसी से संबंधित आप विषय को लिखेंगे। और ज़्यादातर विषय जो हमने देखा हमारे सामने आते हैं वो उसमें पहले से PIL में ऑर्डर हो चुके होते हैं, किसी और PIL में ऑर्डर है तो उसको आप दोबारा तिबारा लेकर नहीं आ सकते, क्योंकि पहले वाली PIL चल रही है। जैसे हम कहें कि इन्वायरमेंट से संबंधित लोग बहुत सारे PIL फैक्ट्री चल रही है, भट्टा लग रहा है, बहुत सारे PIL लेके आ जाते हैं, तो ये सब तो पहले से Supreme Court ने इसमें ऑर्डर किए हुए हैं बहुत सारे PIL में। जो मेहता साहब के जितने भी केसेज हैं आप उनको पढ़िए, रिसर्च अच्छे से कीजिए, तभी आपकी PIL बनेगी। नहीं तो Supreme Court कहेगी कि आप एक पर्टिकुलर एरिया का, पर्टिकुलर फैक्ट्री का आप लेकर आ रहे हैं, तो आप एनजीटी जाइए या हाई कोर्ट जाइए या वहाँ के कंसर्न कोर्ट में जाइए। तो PIL का विषय नहीं होता। PIL में पूरे देश से संबंधित डायरेक्शन आपको मांगनी पड़ेगी और Supreme Court ये भी देखता है कि ये विषय पूरे देश से संबंधित है, तभी Supreme Court उस PIL को एंटरटेन करता है। अगर Supreme Court को कहीं भी लगता है कि किसी राज्य की समस्या है, राज्य सरकार इसको हैंडल कर सकती है, तो उसको वो उस हाई कोर्ट में भेज देते हैं, वहाँ पर आप जाकर पिटीशन लगा सकते हैं। कई बार ऐसा भी होता है कि इसी पिटीशन को ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, कई बार ऐसा होता है कि आपको लिबर्टी दी जाती है आपकी, आप विड्रॉ कीजिए और वहाँ जाकर अपनी फ्रेश पिटीशन लगाइए, क्योंकि वहाँ का फॉर्मेट रिट का अलग होता है। तो ये सब बहुत ही सूक्ष्म बातें हैं, गहरी बातें हैं जो लोग नहीं समझते और PIL को लेके बहुत अति उत्साहित होकर कोर्ट में आते हैं कि हम ये विषय है, ये विषय है और कोर्ट ने इसको नहीं सुना या क्यों नहीं लिस्ट हो रहा। तो इन चीज़ों को गौर करना है, इतना आसान ये काम नहीं है। अगर आप सटीक रूप से करते हैं तो बिल्कुल आसान है। Supreme Court ने उस तरह से आसान बना दिया है कि आप ऑनलाइन इसको फाइल कर सकते हैं। अगर आपका विषय मजबूत है, सीधा-सीधा संबंधित है, तो उस विषय पे तुरंत कार्रवाई भी हो जाती है। और PIL को लेके जो प्रक्रिया बनाई गई है बहुत साइंटिफिक है, रजिस्ट्रार उसको देखते हैं, समझते हैं, जज साहब के सामने जाती है, तब आपको मौका दिया जाता है कि आप पूरी पिटीशन इसमें संबंधित फाइल कीजिए। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि जब आप सबसे पहले कंप्लेंट लगाएं तो उसमें सारे डॉक्यूमेंट सब कुछ अच्छे से लिखकर साफ-साफ और तब लगा दें, उससे स्पष्टता आ जाती है और PIL एक कंप्लेंट नहीं होती है। कृपया ध्यान करेंगे, हम लोगों को आदत होती है हर जगह कंप्लेंट रजिस्टर करने की, तो PIL एक कंप्लेंट नहीं होती है, अतः ये कंप्लेंट के फॉर्म में नहीं होगा। आपको ये बताना पड़ेगा कि ये इस कानून में ऐसा प्रावधान है और इसका उल्लंघन यहाँ हो रहा है या राज्य सरकार कर रही है, सेंट्रल गवर्नमेंट कर रही है, या ये कानून ऐसा कहता है परंतु ऐसा नहीं हो रहा है, तो तब जाकर ये PIL मेंटेनेबल होती है। हमारे पास अक्सर बहुत सारे केस, जब भी कोई एग्ज़ाम होता है, जैसे अभी मेडिकल का एग्ज़ाम चल रहा है, सीबीएसई बोर्ड का है, तो बहुत सारे लोग आते हैं कि इसमें ये गलत हो रहा है, ये गलत हो रहा है, हम PIL file करना चाहते हैं। ये तो आपका केस है, आप इसको सीधा सीधी डिपार्टमेंट के सामने लेके जा सकते हैं और डिपार्टमेंट ना करे तो आप हाई कोर्ट जा सकते हैं, वो उस पर PIL नहीं बनता है। इसलिए ये भ्रांतियाँ दूर कीजिए। और ये जनहित याचिका नाम है जो कि जनहित के लिए होती है, किसी व्यक्ति विशेष के हित के लिए ये कभी नहीं हो सकती। हाँ, ये है कि उस PIL से बहुत सारे व्यक्ति विशेष जो क्लास है वो उससे फ़ायदा मिल जाए या उनको रिलीफ मिल जाए तो वो उनको रिलीफ मिल सकती है, लेकिन ये PIL का ध्येय नहीं है, ऑब्जेक्टिव नहीं है कि PIL किसी पर्टिकुलर आदमी को रिलीफ दिलाए। ऐसा जनरली, ये जनरल एक, इसका कोई फिक्स्ड रूल नहीं है, ऐसा जनरल है। और आप जितनी PIL के ऑर्डर सबसे पहले पढ़िए, Supreme Court की वेबसाइट पर जाके पढ़िए, जितनी भी PIL को इन्होंने डिसाइड किया है उसको पढ़िए, उसमें क्या डायरेक्शन दी गई है, जनरल डायरेक्शन है, स्पेसिफिक डायरेक्शन है, स्टैंडिंग डायरेक्शन है, बहुत सारी डायरेक्शन है, लेजिस्लेशन से संबंधित डायरेक्शन डायरेक्शंस है। उसको आप पढ़ेंगे तभी आपको समझ में आएगा कि ये PIL क्या विषय है। और सारा कुछ उनकी Supreme Court की वेबसाइट पे दिया हुआ है। और अब बहुत ही आसान हो गया है, अगर आपका फॉर्मेट सही है, अगर आपका विषय सही है, अगर आपने सब्जेक्ट अच्छा उठाया है, उसमें जो लीगल क्वेश्चन अच्छे से जो बना दिए हैं, तो आपकी PIL ज़रूर स्वीकृत होगी और उसमें ऑर्डर भी होंगे। इसको लेकर लेकिन आपको स्पष्टता होनी चाहिए, क्लैरिटी होनी चाहिए कि ये विषय है। लिखने का बहुत महत्वपूर्ण नहीं है, बहुत अच्छे से नहीं भी लिखा गया है तो जजेस उन बात को बहुत अच्छे से समझ लेते हैं। इसलिए PIL को लेकर आपको ये बहुत स्पष्ट रूप से समझना होगा, तभी आप आगे बढ़ सकते हैं। इससे संबंधित हम और भी बहुत सारे बातें बाद में बताएंगे। अभी ये ऑनलाइन जो PIL filing का एक प्रावधान है इसके बारे में ब्रीफ में हमने बताया है। बाकी काम आपको खुद ही वेबसाइट पर जाके उसके करना होगा Supreme Court के, और तभी आपको ये विषय समझ में और अच्छे से आ जाएगा।